जय हिंद दोस्तों, Nalanda IAS Academy के इस ऑनलाइन सेशन में आप लोगों का स्वागत है। UPSC prelims practice quiz series 11 को स्टार्ट करते हैं। ये न्यूज़ आई है कि जो लिंगायत के जो संत हैं वो सारे के सारे येदियुरप्पा जो चीफ मिनिस्टर हैं कर्नाटका के उनके साथ हैं। तो लिंगायत समाज जो है वो येदियुरप्पा साहब को क्या कर रहा है, बैक कर रहा है। तो चलिए देखें कि लिंगायत कौन है। लिंगायत जो हैं वो व्यक्ति होते हैं जो लिंग को धारण करते हैं। लिंग जो है भगवान शिव का आइकन होता है, ठीक है। तो जो लोग लिंग को धारण करते हैं उन्हें क्या कहा जाता है, लिंगायत कहा जाता है। लिंगायत जो है ट्वेल्थ सेंचुरी के एक सोशल रिफॉर्मर थे, सामाजिक सुधारक थे, फिलोसोफर थे, पोएट थे। कौन? बासावेश्वरा, जिन्हें बसन्ना के नाम से भी जाना जाता है। तो लिंगायत जो होते हैं इनके बारे में एक चीज जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो ये है कि ये लोग जो है मोनोथिस्ट होते हैं, यानी कि एकेश्वरवादी होते हैं। ये जो है आपके पॉलिथिस्ट, पॉलिथिस्ट यानी कि बहु देवी देवता में बिलीव नहीं करते हैं। ये सिर्फ एक भगवान की पूजा करने में बिलीव करते हैं। और वो कौन से भगवान होते हैं? वो होते हैं शिव, राइट। लेकिन एक बात ध्यान देने की है, वो क्या? वो ये कि जो ये लिंग है, जो मंदिरों में जो लिंग पड़ा होता है, जो हम देखते हैं, वो लिंग नहीं है। ये लिंग जो है परम पिता परमेश्वर को जो है क्या करता है, ये डिनोट करता है, जिसमें सारी वैश्विक शक्ति समाहित है। लिंगायत के बारे में एक बात बताना चाहता हूं, वो ये है कि लिंगायत जो हैं ये आपके एक और नाम आता है वीर शैव, ठीक है। तो ये सभी जो हैं शैविज्म के पार्ट माने जाते हैं। तो जरा इन बासवन्ना के बारे में भी जानते हैं। बासवन्ना जो कि 1105 सीई यानी एडी, ठीक है, के पीरियड में थे, राइट। और कौन से? न-, कर्नाटका के नॉर्दर्न पार्ट में। और इनका पूरा परिवार भगवान शिव की आराधना के लिए समर्पित था। बसवन्ना जो हैं ये साहब जो हैं चालुक्य किंग बिज्जल राया, ठीक है, जो कि, अ, कल्याण के में थे, ठीक है, उनके मिनिस्टर थे। ये ध्यान देने की बात है, किनके मिनिस्टर थे? तो चालुक्य किंग बिज्जल राया ऑफ कल्याणा के ये क्या थे? मिनिस्टर थे। और बसवन्ना ने जो है अपना पूरा जीवन क्या किया, लिंगायत सेक्ट, जो लिंगायत संप्रदाय है उसकी स्थापना में, उसको धर्म को फैलाने में लगा दिया और उसके लिए जो है अलग-अलग मठों की स्थापना करवाई। बसवन्ना और जो उनके कंटेम्प्रेरी शरणास थे, ठीक है, उन सभी ने एक बहुत ही मजबूत आध्यात्मिक, ठीक है, आंदोलन जो है क्या किया, लॉन्च किया, ठीक है। और ये जो आंदोलन जो था ये सिर्फ आध्यात्मिक ही नहीं बल्कि सामाजिक भी था, धार्मिक भी था। और इनका जो आंदोलन जो था वो किसके खिलाफ था? वो ब्राह्मणिकल हेजिमनी के खिलाफ था, ब्राह्मणियों के जो उनकी जो प्रमुखता है, ठीक है, जो उनका, अम, उसको चुनौती दी उन्होंने।
इनका मूवमेंट जो है शरणा मूवमेंट कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? क्योंकि मैंने आपको पहले ही बताया कि बासवन्ना और उनके शरणाज ने इस धर्म को फैलाया, तो इसीलिए इसे शरणा मूवमेंट भी कहते हैं, राइट। तो इसको जरा हम देखें तो ये भक्ति मूवमेंट जैसा है ये, ठीक है जी। इसमें एक पोएट हैं जिनका नाम क्या, अक्का महादेवी, ये नाम ध्यान रखना, अक्का महादेवी, वो भी इनसे क्या थी, जुड़ी हुई थी। जो लिंगायत हैं वो कास्ट सिस्टम में बिलीव नहीं करते। ये जो है मानते हैं कि कोई भी व्यक्ति जन्म से बड़ा नहीं होता, कर्म से बड़ा होता है, इसीलिए ये कहते हैं वर्क इज वर्शिप, कर्म ही पूजा है। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज है। दूसरी बात, ये जेंडर इक्वालिटी में बिलीव करते हैं। आपको मैंने पहले ही बताया था ये अक्का महादेवी से भी इनसे जुड़ी हुई हैं, तो इससे पता लग जाता है कि ये लोग जो हैं स्त्री पुरुष में भेदभाव नहीं करते थे। इसके अलावा जो है, जो और इंपॉर्टेंट चीज़ है वो ये कि इन्होंने अपनी टीचिंग जो हैं वो किसमें दी, अपने प्रवचन वगैरह किसमें दिए, कन्नड़ भाषा में दिए, संस्कृत के जगह पर, ठीक है। तो इस तरह से इन्होंने जो है ब्राह्मणवाद को क्या किया, चुनौती दी और एक बहुत ही strong social religious reform movement जो है लॉन्च किया। बासवन्ना की हम बात करें तो इन्होंने जो है एक नए समाज की स्थापना की बात की जिसमें अनुभव मंतव्य ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो इसमें तीन नोबल प्रिंसिपल शामिल हैं, जरा देखें उन्हें। पहला क्या है आपका, ईश्वर एक है, राइट। क्योंकि जब ईश्वर एक है, सबने सारे मतलब कि लोगों को, सभी जीवात्मा को जो है किसने बनाया है, ठीक है, सभी मतलब लिविंग बीइंग को जो है गॉड ने क्रिएट किया है, ताकि हम आपस में ना लड़ें, क्योंकि हमें बनाने वाला कौन है, एक है। और उस एक परमात्मा को हमें क्या कर देना चाहिए, अपने आप को सरेंडर कर देना चाहिए, ठीक है, कि भाई आप एक ही हैं और हम सभी आपको जो अपने आप को पूर्ण रूप से समर्पित करते हैं, ठीक है। और जब आप ये मानते हैं कि ईश्वर एक है, सबको ईश्वर ने बनाया है, आप अपने आप को उस ईश्वर को सौंप देते हैं, तो उस ईश्वर के बनाए गए सभी जीवों के प्रति आपको क्या होता है, कंपैशन की फीलिंग आती है, करुणा की फीलिंग आती है, ठीक है। और कंपैशन जो है वो सभी धर्मों का और स्पेशली लिंगायत धर्म का जो है क्या है, ये मूल है, ये जो है सब कुछ इसी पर बेस्ड है। इसी से रिलेटेड कुछ टर्मिनोलॉजीज हैं, जैसे जंगम, ये वर्ड आता है तो जो मॉन्क होते हैं उनके लिए ये वर्ड यूज किया जाता है, जंगम, ध्यान रखना आपने। फिर दूसरा क्या है, लिंग दीक्षा। जब आप इस धर्म में क्या कहते हैं प्रवेश करते हैं तो जो आपका फॉर्मल इनिशिएशन होता है इसे क्या बोलते हैं हम, लिंग दीक्षा बोलते हैं। फिर अनुभव मंतव्य, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसमें क्या होता है कि हम सभी लोगों के साथ बैठकर अपने अनुभव को साझा करते हैं, तो ये बड़ा इसका एक डेमोक्रेटिक पार्ट है, इसको समझने की जरूरत है। इसके अलावा वचनास, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान दें इसको। वचनास क्या है कि लिंग, लिंगायत धर्म को फैलाने के लिए जो पोइट्री रची गई है उन्हें क्या कहा जाता है, वचनास कहा जाता है। ये ऐसे ही है जैसे कि भक्ति पीरियड में आपने क्या देखे हैं, दोहे को देखे हैं, ठीक है। तो इसी तरीके से भजन देखे हैं आपने, कीर्तन देखे हैं, तो ऐसी वहां पर क्या है, लिंगायत में से क्या बोलते हैं, वचनास कहते हैं।
फिर आता है आपका जो है वो क्या है, पंचचारा, तो फाइव कोड्स ऑफ कंडक्ट। ये फाइव कोड्स ऑफ कंडक्ट हमने इसी तरह का जैन धर्म में भी देखा है, बुद्धिज्म में भी देखा है, जो बुद्धिज्म में पंचशील के रूप में देखा है, ठीक है। तो इस तरह से हम देखते हैं। फिर आपका क्या है, अष्टवर्णा, ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, यानी eight shield to protect body, ठीक है, as the abode of the Lord, क्योंकि मानते हैं कि शरीर को जो है आठ चीज़ों से बचाना चाहिए। क्यों? क्योंकि शरीर में ईश्वर का वास होता है, तो इसीलिए अपने शरीर को जो है हमें क्या कर रखना चाहिए, शुद्ध रखना चाहिए। तो अष्टवर्णा की जब मैं बात करता हूँ तो मुझे अष्टाध्यायी भी याद आ जाती है, ठीक है, इसी से मिलता जुलता शब्द है जो कि, अ, संस्कृत के आठ चैप्टर्स हैं जिसे पाणिनि ने लिखा, ठीक है। जब मैं अष्टवर्णा की बात करता हूँ तो मुझे आष्टांगिक, अ, जो है योग के जो अष्टांग है वो भी याद आ जाता है आपका, ठीक है। तो ये भी ध्यान रखना है आपका। जब मैं इसकी बात करता हूँ, अष्टवर्णा की बात करता हूँ, तो बौद्ध धर्म में जो है अष्टांगिक मार्ग को फॉलो करने की बात होती है, ठीक है, ताकि हम सभी दुखों से दूर रहें, ठीक है, तो ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जब मैं अष्टवर्णा की बात करता हूँ तो मुझे जो है विजयनगर साम्राज्य के कौन याद आते हैं, अष्ट दिग्गज याद आते हैं, ठीक है। जैसे कि, अ, मुगल के टाइम में नवरत्ना होते थे, तो ऐसे विजयनगर साम्राज्य में जो है क्या थे, अष्ट दिग्गज थे। तो इस तरह से ये ध्यान रखने की चीज़ है, इसको आगे बढ़ें। तो लिंगायत बेसिकली जो है आपके, अ, कर्नाटका में है, लेकिन इसके अलावा ये गुजरात, महाराष्ट्र, ठीक है, केरला, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, यानी पूरे साउथ में ये आपके फैले हुए हैं। और यही नहीं, इसके अलावा इंडिया के अलावा भी जो हैं ये यूएस, ठीक है, ऑस्ट्रेलिया, यूके, यहाँ भी देखने को आपको इनको, अ, देखने को मिल जाते हैं ये लोग। तो शैविज्म के ये दो तो हैं आपके, ठीक है। इसके अलावा और भी कई जो बड़े जो आपके सेक्ट आते हैं, वामन पुराण के हिसाब से चार सेक्ट बड़े आते हैं। वो कौन से हैं? पशुपत, ठीक है, इसको लकुलिश ने इसकी स्थापना की थी, ध्यान रखना है आपने। फिर है, अ, कपालिक, कपालिक जो है ये इसको भैरव की पूजा करते हैं। फिर है आपके कालमुख, कालमुख जो है ये बड़े एक्सट्रीम होते हैं, तो ये क्या करते हैं, ह्यूमन जो स्कल जो होता है, खोपड़ी जो होती है, ठीक है, उसी में खाते हैं, उसी में पीते हैं, क्योंकि उनका मानना है मृत्यु क्या है, सत्य है, तो इसको शुरू से ही क्या करो, स्वीकार करो। एंड then फिर लास्ट में क्या है, लिंगायत। तो ये चार जो हैं बड़े सेक्ट हैं शैविज्म के, ये ध्यान रखना है। वैसे शैविज्म बहुत ही पुराना है, अगर मैं इसकी बात करूं तो हड़प्पा में जो है हमें इसके जो है क्या मिलते हैं, इसके, अ, जो प्रमाण मिल जाते हैं। आपको पता ही होगा कि हड़प्पा में हमें किसके सील मिला था, पशुपति, ठीक है, ठीक है, का सील मिला था, जिसमें एक योगी मुद्रा में एक देवता बैठे हुए हैं और चारों ओर पशुओं से घिरे हुए हैं, ठीक है। तो हड़प्पा हो चाहे वैदिक हो, सब में जो है हमें भगवान शिव की क्या दर्शन होते हैं, उनके बारे में जो है उनकी पता चलता है।
अब एक और बात करें वो ये कि लिंगायत और वीरशैव हम जनरली इसको एक मानते हैं, लेकिन इसमें काफ़ी अंतर है। तो चलिए जरा इसको भी देखें। लिंगायत जो हैं आपके ट्वेल्थ सेंचुरी एडी के आसपास बासवन्ना, ठीक है, इसकी स्थापना करते हैं। ये शिव को जो है एक, अ, किसके रूप में स्वीकार करते हैं, अमूर्त रूप में स्वीकार करते हैं, फॉर्मलेस एंटिटी की बात करते हैं। तो ये शिव को जो है इस तरह के लिंग के रूप में नहीं देखते, ये ध्यान रखना है आपने, ठीक है। बासवा जो है ये आपको पता ही है, बासवन्ना वचनास के थ्रू जो है अपने टीचिंग्स देते थे, अपने प्रवचन देते थे। और जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो ये कि ये लोग कास्ट सिस्टम में बिलीव नहीं करते हैं, ना ही किसी मंदिर में बिलीव करते हैं, ना ही मूर्ति पूजा में बिलीव करते हैं। लेकिन जो वीर शैव हैं ये बिल्कुल उसके अपोजिट हैं। खैर आपको पता ही है कि वीर शैव कहते हैं कि भगवान शिव जो हैं वो शुरू से ही जो हैं, ठीक है, उपस्थित हैं, और तब से यानी कि लिंगायत से पहले से ही जो है शैविज्म जो है चला हुआ है, ठीक है जी। जो वीर शैव हैं ये वेदास, ठीक है, उपनिषद, इन सब में बिलीव करते हैं, ठीक है, लेकिन लिंगायत नहीं करते हैं। और जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो ये कि वीर शैव जो हैं कास्ट सिस्टम में बिलीव करते हैं, जबकि लिंगायत नहीं करते हैं। जो वीर शैव हैं वो टेम्पल पूजा में, ठीक है, बिलीव करते हैं, पुजारी सिस्टम में बिलीव करते हैं, लेकिन लिंगायत में ऐसा नहीं माना जाता है। तो अब मोटा मोटी लिंगायत जो हैं आपके कुछ लोगों का मानना है कि हिंदू धर्म के ही पार्ट हैं, लेकिन लिंगायत कहते हैं कि हम हिंदू धर्म से काफ़ी अलग हैं। तो किस रूप में अलग हैं? क्योंकि लिंगायत जो है कास्ट सिस्टम में बिलीव नहीं करते हैं, जबकि हिंदू धर्म में जो है कास्ट सिस्टम काफ़ी अंदर तक जो है धसा हुआ है। जो लिंगायत हैं वो मूर्ति पूजा में बिलीव नहीं करते हैं, मंदिर की पूजा में बिलीव नहीं करते हैं, जबकि हिंदू धर्म में जो है इसको बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट माना जाता है। जो लिंगायत हैं वो जो हैं क्या नहीं करते, वो पशु बलि में जो है बिलीव नहीं करते, एनिमल सेक्रीफाइस में बिलीव नहीं करते, बल्कि लिंगायत जो हैं वो तो नॉनवेज खाते ही नहीं हैं, ठीक है, ये ध्यान रखने की जरूरत है। लिंगायत जो डेड बॉडीज को जो है वो दफनाने में बिलीव करते हैं, जबकि हिंदुइज्म में क्या किया जाता है, आपका, अ, डेड बॉडीज को जलाया जाता है। जो हिंदू धर्म जो है वो पुनर्जन्म बिलीव करता है, लेकिन जो लिंगायत हैं वो पुनर्जन्म में बिलीव नहीं करते। उनका मानना है कि मरने के बाद जो है वो इसी संसार में, इस शिव में क्या हो जाएंगे, विलीन हो जाएंगे। जो लिंगायत हैं ये आपके श्राद्ध वगैरह में बिलीव नहीं करते, जबकि हिंदू धर्म बिलीव करता है। तो इस तरह से ये हिंदू धर्म से काफी अलग हैं। अब देखें लिंगायत के प्रेजेंट स्टेटस क्या है। तो हिंदू मैरिज एक्ट 1955 में और हिंदू सक्सेशन एक्ट 1956 में लिंगायत को जो है बुद्धिस्ट, जैन, सिखों के साथ जो है हिंदुओं में ही शामिल माना गया है, ठीक है। ध्यान रखने की बात यह है कि बुद्धिस्ट, सिख और जैन को जहां माइनॉरिटी का स्टेटस मिला हुआ है, वहीं लिंगायत को यह माइनॉरिटी का स्टेटस नहीं मिला है। मैं फिर से बता दूं, लिंगायत हिंदू धर्म का पार्ट है, लेकिन इन्हें क्या नहीं मिला है, इन्हें माइनॉरिटी का, अ, रिलीजन का स्टेटस नहीं मिला है, ठीक है।
2018 मार्च में कर्नाटका गवर्नमेंट ने नागमोहन, ये जरा ध्यान दे, कमेटी की सिफारिश को फॉलो करते हुए लिंगायत्स को माइनॉरिटी का स्टेटस दे दिया और इसका फाइनल अप्रूवल के लिए सेंट्रल गवर्नमेंट को भेज दिया। लेकिन सेंट्रल गवर्नमेंट ने क्या किया, इसे मानने से मना कर दिया और इसके दो आधार पर उन्होंने मानने से मना कर दिया। पहली बात, जब फर्स्ट सेंसस हुआ था 1871 में, तभी से लिंगायत को हिंदू धर्म का पार्ट माना गया। दूसरी बात, अगर लिंगायत और वीरशैव को अलग रिलीजन मान लिया जाता है तो जो एससी हैं उसमें, ठीक है, उन लोगों को जो है क्या नहीं मिलेगा, रिजर्वेशन का फायदा नहीं मिलेगा। तो इसलिए उनको नुकसान होने के ज़्यादा चांसेस हैं बल्कि फ़ायदा होने से। अब सवाल एक और है कि कोई माइनॉरिटी स्टेटस जो चाहता है तो कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ उसके बारे में क्या कहता है। तो सबसे पहले बता दूं कि कॉन्स्टिट्यूशन में माइनॉरिटी वर्ड को डिफाइन नहीं किया गया है, ध्यान दें। दूसरी बात जो है वो ये कि कॉन्स्टिट्यूशन में, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन की बात करूं तो सिर्फ दो आधार पर माइनॉरिटीज जो है एक्सेप्ट किए गए, एक रिलीजियस आधार पे, दूसरा लिंग्विस्टिक आधार पे। तो दो टाइप के माइनॉरिटीज होते हैं। राइट टू एजुकेशन जो है वो अनएडेड माइनॉरिटी स्कूल पर जो है लागू नहीं होता है, ठीक है, ये ध्यान रखना है आपने। दूसरी बात जो है वो क्या कि गवर्नमेंट जो है वो माइनॉरिटी इंस्टीट्यूशन, ठीक है, कि लैंड एक्वायर कर सकती है अगर नेशनल इंटरेस्ट का मामला हो, अगर जो है समाज की भलाई का मामला हो, तो वो क्या कर सकती है, लैंड एक्वायर कर सकती है, ध्यान दें, ठीक है। रिलीजियस माइनॉरिटी स्टेटस की बात करें तो किसको दिया गया है, मुस्लिम्स को दिया गया है, ठीक है, क्रिश्चियंस को दिया गया है, सिखों को दिया गया है, बुद्धिस्ट को दिया गया है, जोरास्ट्रियन यानी पारसी को दिया गया और जैन को दिया गया। अगर मैं मुस्लिम की बात करूं तो इसमें जो है आपका जे एंड के, ठीक है, इसमें, और दूसरा जो है आपका केरला, यहां पर जो है मुस्लिम मेजोरिटी में है, ठीक है। क्रिश्चियंस की बात करूं तो नागालैंड, मिजोरम और मेघालय, ठीक है, यहां पर जो है क्रिश्चियंस जो है मेजोरिटी में। सिख की बात करूं तो पंजाब में जो सिख हैं वो मेजोरिटी में है। इसके अलावा जो है बुद्धिस्ट, ये सब किसी स्टेट में मेजोरिटी में नहीं है, ये ध्यान देने की बात है। अब आपके सामने एक सवाल है, which of the following statement is or are correct about the Basavanna. तो बासवन्ना ट्वेल्थ सेंचुरी के सोशल रिफॉर्मर थे, आपको बताना सही है कि नहीं है। Basavanna voiced in simple Kannada vachana, इन्होंने अपनी सारी टीचिंग किसमें दी, कन्नड़ भाषा में दी, ताकि आम इंसान समझ सके। Basavanna gave women equal status in his movement through vachanas. अब आपको बताना तीनों सही है कि नहीं है। अगर वन और टू सही है तो आंसर ए होगा, अगर वन और थ्री सही है तो आंसर बी होगा, अगर टू और थ्री सही है तो आंसर सी होगा, और अगर चारों सही है तो आंसर डी होगा। बताएं कौन सा सही होगा। तो आंसर क्या है इसका, डी, यानी कि तीनों स्टेटमेंट सही हैं। वो ट्वेल्थ सेंचुरी के थे, आपको पता है इलेवन जीरो फाइव में पैदा हुए थे, बिल्कुल सही। वो जो है ब्राह्मणिज्म के अगेंस्ट थे, इसलिए आम लोग समझ आम लोग समझ सके, इसलिए उन्हीं की भाषा में कन्नड़ में जो है ये सारे अपने टीचिंग्स देते थे और वुमेन को ये इक्वल स्टेटस देते थे, मैं बता चुका हूं आपको।
अगला सवाल फिर इसी टॉपिक से है, ठीक है। Which of the following statement is or are correct about Lingayat? Lingayat एक सेपरेट रिलीजन है, आपको बताना है सही है कि नहीं है। दूसरा, it has been identified as minority religion, आपको बताना है कि सही है कि नहीं है, ठीक है। तो देखिए जरा, तो ए आंसर तब होगा अगर सिर्फ एक सही है, बी आंसर तब होगा खाली सेकंड स्टेटमेंट सही है, दोनों स्टेटमेंट सही है तो सी होगा, दोनों स्टेटमेंट गलत है तो डी होगा। बताएं कौन सा आंसर सही है इसका। तो इसका आंसर क्या है? डी। यानी ना तो मैंने आपको पहले बताया कि अभी सेपरेट रिलीजन का दर्जा नहीं दिया है और ना ही इसको माइनॉरिटी रिलीजन का दर्जा दिया है, ध्यान दें इस बात को। थर्ड क्वेश्चन भी इसी टॉपिक से रिलेटेड है। The term minority is not defined in the constitution, आपको बताना है कि सही है कि नहीं है। दूसरा, the constitution recognise only religious and linguistic minorities, आपको बताना है ये सही है कि नहीं है। Third, the right to education RT act is not applicable to aided और अनएडेड माइनॉरिटी स्कूल, आपको बताना है कि सही है कि नहीं है। The government can not take away the land acquired by minority institution as per constitutional safeguard, ठीक है, आपको बताना है चार में से कौन सा सही है कौन सा नहीं है। तो अगर वन टू थ्री सही है तो आंसर ए होगा, अगर टू थ्री फोर सही है तो आंसर बी होगा, अगर वन थ्री फोर सही है तो आंसर सी होगा, अगर सभी सही है तो आंसर डी होगा। तो इसका आंसर क्या है? ए, वन टू थ्री, क्योंकि गवर्नमेंट के बारे में मैंने आपको बताया था कि गवर्नमेंट ले सकती है, ठीक है, इसमें क्या है, कैन not लिखा है, ठीक है, नहीं, गवर्नमेंट जो है वो लैंड एक्वायर कर सकती है माइनॉरिटी इंस्टीट्यूशंस के, ठीक है जी, ध्यान रखें। लेकिन आधार क्या होना चाहिए, मैंने आपको पहले बताया कि नेशनल इंटरेस्ट, समाज की भलाई वगैरह वगैरह। एक मीन्स का भी क्वेश्चन है, ठीक है, what do you mean by Lingayatism, what is the difference between Hinduism and Lingayatism, explain with reference to the teachings of Basavanna. तो मैं उम्मीद करता हूं आप इसका आंसर जो है कमेंट बॉक्स में देंगे। तो इस तरीके से आपका पार्टिसिपेशन और बढ़ेगा। तो हम प्रीलिम्स और मेंस दोनों की तरफ बढ़ रहे हैं। एक और न्यूज आई है, क्या है कि सुप्रीम कोर्ट ने जो है कोऑपरेटिव अमेंडमेंट का एक पार्ट जो है खत्म कर दिया है, उसे नल एंड वॉइड कर दिया। तो जरा देखें नाइन्टी सेवंथ अमेंडमेंट 2012 से जो है क्या हुआ कि अमेंडमेंट हुआ जिसमें कोऑपरेटिव्स को इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में ऐड किया गया, वो आप लोग जानते हैं। इसके लिए एक पार्ट ऐड किया गया नाइनटीन बी, लेकिन नाइनटीन बी का जो है एक पार्ट सुप्रीम कोर्ट ने खत्म कर दिया। क्यों? क्योंकि उनका यह कहना है कि कोऑपरेटिव जो हैं वो स्टेट लिस्ट में का सब्जेक्ट का पार्ट है, तो अगर आप कोई अमेंडमेंट करते हैं, ठीक है, स्टेट लिस्ट वाले सब्जेक्ट का, तो उसमें आपको स्टेट की कंसेंट लेनी चाहिए। लेकिन अनफॉर्चुनेटली सरकार ने ऐसा नहीं किया, राइट। पहले यह विवाद का विषय नहीं था, लेकिन अभी हाल ही में जब सेंट्रल गवर्नमेंट ने जो है अमित शाह जी को मिनिस्ट्री ऑफ कॉपरेशन का चार्ज सौंपा तो ये मुद्दा वापस गर्म हो गया। और अब जब ये मुद्दा सुप्रीम कोर्ट पे गया तो उन्होंने जो है इस बात को स्वीकार किया कि ये अमेंडमेंट जो है ये पूरे तरीके से सही नहीं था। एनीवे, कोऑपरेटिव्स क्या मैं पहले बता चुका हूं, जब सभी लोग मिलकर कॉमन गोल को अचीव करने के लिए कोई ऑर्गेनाइजेशन बनाते हैं तो उसे क्या बोलते हैं, कोऑपरेटिव्स बोलते हैं, ठीक है। क्योंकि एकता में क्या होती है, शक्ति होती है। ये अमेंडमेंट किससे आया था, नाइन्टी सेवंथ अमेंडमेंट से आया था, ठीक है। इसमें आर्टिकल 91 में जो है सी पार्ट को जोड़ा गया कि भाई आपको जो है एसोसिएशन यूनियन के साथ साथ कोऑपरेटिव्स बनाने की भी आज़ादी है, फंडामेंटल राइट्स में जोड़ा गया। इसके लिए जो है नाइन बी जोड़ा गया, जिसमें ठीक है जो नाइन ए आपको पता ही है म्युनिसिपल वगैरह से ऐड करता है, तो उसमें कोऑपरेटिव्स के वर्किंग की भी बात की गई। इसके अलावा फोर्टी थ्री बी डीपीएसपी में भी इसको पार्ट फोर जो कॉन्स्टिट्यूशन का उसमें जोड़ा गया कि गवर्नमेंट जो है वो क्या करेगी, कोऑपरेटिव सोसाइटी के प्रमोशन को बढ़ावा देने के लिए क्या बनाएगी, एफर्ट लगाएगी। अब सवाल ये है कि अमेंडमेंट कितने तरीके से होता है, तो तीन तरीके से होता है। बाय सिंपल मेजोरिटी, ठीक है। सिंपल मेजोरिटी में क्या होता है कि जितने लोग मतलब कि मान लो कि आ, आपको पता है टोटल जो है 552 नंबर है आपका लोकसभा का, ठीक है जी। अब सपोज करो कि आए हुए हैं 400, कितने लोग बैठे हुए अभी, 400 लोग अभी आए हुए हैं, तो क्या होगा, 201, ठीक है, से आ, मतलब कि कम से कम 201 सांसद जो हैं वो कह देते हैं तो वो बिल मान लिया जाएगा, वो अमेंडमेंट मान लिया जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से सिंपल मेजोरिटी से किन चीज़ों को चेंज किया जा सकता है, एडमिशन और establishment of a new states, चाहे किसी का नाम चेंज करना हो ये भी कर सकते हैं, एबोल्यूशन और creation of legislative council in states, ये भी आराम से किया जा सकता है। इस तरह के काम जो है सिंपल मेजोरिटी से किए जाते हैं। दूसरा क्या है, by special majority. Special majority के से, के बारे में दो बातें ध्यान रखनी है। फर्स्ट कि ध्यान ये रखना है वो ये कि अगर हाउस जैसे 552 है, ठीक है, 552 है, वैसे तो इतने होते नहीं है, 545 के आसपास मान के चलो, ठीक है, तो 545 जो है आपका हाउस का नंबर है, ठीक है, तो इसका 500 का हो गया आपका 250 और 45 का आपका हो गया 23, ठीक है, तो 276 लोग जो हैं कम से कम, यानी कि हाफ, ठीक है, मेंबर जो है हाउस के होने चाहिए, ठीक है। दूसरा जो प्रेजेंट है और जो वोटिंग करने वाले हैं, ठीक है, वो कम से कम जो है आपके टू थर्ड जो है मेजोरिटी से उसको क्या करें, सपोर्ट करें। तो दो बातें हो गई, एक आपके जो टोटल मेंबर हैं उसके हाफ मेंबर कम से कम, और प्लस जितने मेंबर आए हुए हैं उसके टू थर्ड जो हैं वो अगर किसी भी अमेंडमेंट को सपोर्ट करते हैं तो उसे जो है बाय स्पेशल मेजोरिटी से एक्सेप्ट किया जाता है। तो ऐसा किसमें किया जाता है, वह फंडामेंटल राइट्स में कोई चेंज करना हो, डीपीएसपी में चेंज करना हो, या बाय सिंपल मेजोरिटी फर्स्ट और by special majority and the states, ठीक है, इसको इसको छोड़कर जो है, इन दोनों को छोड़कर जो बच जाता है उन सभी को चेंज जो है हम बाय स्पेशल मेजोरिटी से करते हैं।
ठीक है जी। थर्ड क्या है, special majority and by the state, मतलब कि रेटिफिकेशन बाय स्टेट। तो इसमें क्या है, सेवन शेड्यूल आपको पता ही है कि union list, state list, concurrent list, ठीक है, जिसमें दिया हुआ है। तो सेवन शेड्यूल में कोई चेंज करना हो तो फिर स्पेशल मेजोरिटी यानी ये वाला प्लस जो है 50% स्टेट जो है वो उसको रेटिफाई करें सिंपल मेजोरिटी से, ठीक है। इसी की बात कोऑपरेटिव्स में कह रहे थे कि भाई आपने जो है सेवन शेड्यूल में जो हिस्सा जो स्टेट का है, ठीक है, उसमें कोई चेंजेस किया है, तो अगर आप ऐसा करते हैं तो आपको स्टेट की मंजूरी लेनी चाहिए थी, बट वो नहीं लिया गया, ठीक है। तो इसीलिए सुप्रीम कोर्ट ने जो है उस पार्ट को नल कर हटा, हटा दिया। और election of the president and its manner, देखिए जहां भी स्टेट किसी तरह से इन्वॉल्व हो उसमें अगर आपको कोई चेंज करना है, अमेंडमेंट करना है, तो वहां पर फिर स्पेशल मेजोरिटी एंड द, ठीक है, स्टेट्स की जो है के थ्रू ही होगा। और स्टेट कितने आपको मिलता है, फिफ्टी परसेंट कम से कम, यानी कि अभी ट्वेंटी एट स्टेट्स हैं, ठीक है, तो आपके जो है, ठीक है, फोर्टीन प्लस स्टेट जो है क्या करें, उसको रेटिफाई करें, ये ध्यान रखना है। मिनिस्ट्री ऑफ कॉपरेशन आपको पता है अभी नया लाया गया है, तो कोई भी मिनिस्ट्री या डिपार्टमेंट गवर्नमेंट को अगर क्रिएट करनी हो तो प्रेसिडेंट जो है ये करता है। कौन करता है? प्रेसिडेंट साहब करते हैं। किसके एडवाइस पर? प्राइम मिनिस्टर के एडवाइस पर, ठीक है जी, ये ध्यान रखना है आपने। तो आपको बता दूं जो हमारी करंट गवर्नमेंट है, मोदी गवर्नमेंट, इन्होंने जो है तीन नई मिनिस्ट्रीज बनाई हैं, ठीक है, जैसे कि ministry of housing and urban affairs, ठीक है, और सेकंड क्या है, मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति। ये दो जो मिनिस्ट्रीज हैं ये नाम चेंज किए हैं, ठीक है, दो मर्जर करके बना दिए इन्होंने। लेकिन जो मिनिस्ट्री ऑफ कॉपरेशन है ये तो बिल्कुल ब्रांड न्यू मिनिस्ट्री है, ये मर्जर से नहीं बना है। तो ये ध्यान रखना है कि तीन जो नाम जो है हमारी इस गवर्नमेंट में मिनिस्ट्रीज के रखे गए हैं, दो को थोड़ा सा चेंज करके और थर्ड जो है आपका मिनिस्ट्री ऑफ कॉपरेशन, ये बिल्कुल ब्रांड न्यू मिनिस्ट्री है। तो मिनिस्टर कौन बने हैं इसके? ये बने हैं आपके अमित शाह बने हैं। अब सवाल ये है कि मिनिस्ट्री ऑफ कॉपरेशन जो बनाया गया है उसका ऑब्जेक्टिव क्या है? तो देखिए इसका जो ऑब्जेक्टिव जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो ये है कि कोऑपरेटिव मूवमेंट को क्या करें, स्ट्रांग करें, ग्रास रूट पे जो है इसको ले जाकर जो है इसको मजबूत करने में गवर्नमेंट अपना रोल प्ले करना चाहती है, ठीक है। तो इसीलिए जो है अमित शाह जी को इसका चार्ज दिया गया है। इफ्को, ये ध्यान रखना आपने, इफ्को जो है ये आपकी सबसे बड़ी कोऑपरेटिव है, इंडिया की नहीं पूरे वर्ल्ड की, ठीक है जी। और दूसरा सारस्वत कोऑपरेटिव बैंक जो है, तो अगर कोऑपरेटिव बैंक की बात करें, कोऑपरेटिव सोसाइटी की बात करें तो इफ्को है, और कोऑपरेटिव बैंक की बात करें तो सारस्वत कोऑपरेटिव बैंक जो है ये आपका टॉप बैंक है आपका, ये ध्यान रखना है आपने। इसके अलावा कोऑपरेटिव सोसाइटी सबसे ज्यादा कहाँ है, तो ये देख रहे हो आप महाराष्ट्र में है, फिर कहाँ है आपके गुजरात में है। तो ये वाला जो बेल्ट है ये कोऑपरेटिव जो है इसमें बहुत ही अच्छे से काम कर रहा है, ये ध्यान रखें। इसके अलावा यहाँ भी दिख जाता है, पंजाब हरियाणा में हमें दिख जाता है, तो ये काफी मजबूत बेल्ट है कोऑपरेटिव्स का।
अब देखें अगला question, which of the following statement are correct about the cooperative ministry. तो फर्स्ट है PM Jawaharlal Nehru had created the ministry of cooperation, आपको बताना कि सही है कि गलत है। दूसरा, Morarji Desai was the first person to get charge with the ministry of cooperation, आपको बताना है सही है कि नहीं है। अगर ए सही है तो ओनली वन आंसर होगा, अगर ओनली वन सही है तो ए आंसर होगा, ओनली टू सही है तो आंसर बी होगा, बोथ वन एंड टू सही है तो सी होगा, अगर कोई भी सही नहीं है तो आंसर डी होगा। तो आपको बताऊं आंसर क्या है इसका, डी, कोई भी सही नहीं है, क्योंकि जवाहरलाल नेहरू ने नहीं, मोदी जी ने जो है मिनिस्ट्री ऑफ कॉपरेशन क्रिएट किया, अभी आपको बताया है। और मोरारजी देसाई नहीं, अमित शाह जो है वो फर्स्ट पर्सन है जिनको मिनिस्ट्री ऑफ कॉपरेशन का चार्ज दिया गया है। अब बात करें जेफ बेजोस साहब की बात करते हैं। जेफ बेजोस आपको पता है मिलीनियर हैं, अमेजन के फाउंडर हैं, आपने इनका नाम सुना ही होगा। तो ये साहब जो हैं कहाँ गए, आपके स्पेस में गए, ठीक है जी। तो किन साहब की तरह, रिचर्डसन की तरह जो है ये भी जो है वहां पहुंच गए। चलिए जी, तो जरा देखें मिस्टर ब्रैंसन जो इससे पहले गए हैं, मैंने इनके बारे में बताया भी था आपको, ठीक है, रिचर्ड ब्रैंसन के बारे में बताया था मैंने आप लोगों को। तो उनको, उनके बाद अब जेफ बेजोस गए हैं। इन दोनों का पर्पस क्या है, इन दोनों का पर्पस है स्पेस टूरिज्म को बढ़ावा देना। स्पेस टूरिज्म के रेस में ये दोनों कूद गए हैं, क्लियर है कि नहीं। तो आ, इनकी जो कंपनी है, ठीक है, इसका नाम क्या है, ब्लू ओरिजिन। क्या नाम है, ब्लू ओरिजिन इनकी कंपनी का नाम है, ये ध्यान रखना। कितने किलोमीटर तक ऊपर गए ये, 106 किलोमीटर तक गए। पिछले वाले यानी कि जो आपके ब्रेंसन साहब हैं उनसे जो है इन्होंने 16 किलोमीटर जो है ज़्यादा हाइट इन्होंने कवर की, ये ध्यान रखना इंपॉर्टेंट, ठीक है जी। तो पिछले वाले जो साहब थे कौन, रिचर्ड ब्रेंसन जो है, तो उनसे उनकी कंपनी का नाम क्या था, वर्जिन गैलेक्टिक, ये भी ध्यान मैंने आपको पहले बताया था आपको, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हमें मिलती है। लेकिन एक बात और बता दूं, जो जेफ बेजोस साहब है इन्होंने एक रिकॉर्ड भी बनाया कि इन्होंने 82 इयर्स ओल्ड और एक जो है 18 इयर्स ओल्ड जो है, शायद 18 ईयर ओल्ड वाला इनका भाई है, ठीक है, तो उनको जो है अपने साथ स्पेस पे लेके गए हैं। तो वो 18 ईयर वाले यंगेस्ट हो गए और आपके 82 ईयर्स वाले ओल्डेस्ट हो गए, ठीक है। जबकि जो मिस्टर ब्रैंसन आपके साथ लेके गए थे वो सेकंड ओल्डेस्ट थे, लेकिन अब तो थर्ड मतलब कि ओल्डेस्ट हो जाएंगे। एनीवे आगे बढ़े। तो रिचर्ड ब्रेंसन और जेफ बेजोस में बेसिक डिफरेंस क्या है, इसको जरा देखें। तो रिचर्ड ब्रेंसन जो है यूके से हैं, जेफ बेजोस जो है यूएसए से हैं। ये कब गए थे, 11 जुलाई को गए थे। ये कब गए थे, 20 जुलाई टू थाउजेंड, अ, ट्वेंटी ट्वेंटी वन में गए थे, ठीक है। इनकी कंपनी का नाम क्या है, वर्जिन गैलेक्टिक, रिचर्ड ब्रेंसन की। जेफ बेजोस की कंपनी का नाम क्या है, ब्लू ओरिजिन, ठीक है, देख रहे हो आप, राइट। मोड ऑफ व्हीकल क्या है, तो जो रिचर्ड ब्रेंसन जो है आप देख सकते हैं कि ये जो है आपके पायलटेड, मतलब कि पायलट के थ्रू गए, ठीक है, विंग्ड प्लेन है आपका। वहीं जो इनका है ब्लू ओरिजिन जो है ये ऑटोमेटेड कैप्सूल है, देख रहे हो क्या है ये आपका कैप्सूल में बैठ कर गए और ये ऑटोमेटिकली चलता है आपका। कि ये जो रिचर्ड साहब जो है 90 किलोमीटर के ऑल्टीट्यूड पर गए, एग्जैक्टली 88 कुछ बोल रहे हैं, ठीक है। जेफ बेजोस है 106 किलोमीटर के ऑल्टीट्यूड पर गए, ठीक है। तो इन्होंने वहां पर क्या किया, ये लोग ऊपर गए, वहां पर जो है ग्रेविटी को इन्होंने फील किया, एंजॉय किया, क्योंकि आपको पता है कि उतनी हाइट पर ग्रेविटी नहीं होती है। इसके अलावा वहां से इन्होंने अर्थ को देखा, ठीक है, कि अर्थ कैसा दिखता है स्पेस से, वो देखकर अपना ये लोग जो है नीचे आ गए। और इस तरीके से स्पेस टूरिज्म के लिए जो है एक रेस स्टार्ट हो गई है।
रिचर्ड ब्रेंसन साहब की बात करूं तो इनके तो पता नहीं कि पाँच छः लोग जो हैं ऑलरेडी मतलब कि नेक्स्ट जो टूरिस्ट हैं इन्होंने बुक भी कर लिया है। वहीं जेफ बेजोस साहब जो हैं ये जो हैं अभी बिड, बिडिंग के थ्रू जो हैं अपना फर्स्ट पैसेंजर जो है हासिल करेंगे। एनीवे आगे बढ़ते हैं। तो who of the following person is not in the space tourism race? Bill Gates, Elon Musk, Jeff Bezos, Richard Branson. तो आपको पता है इसका आंसर क्या है, बिल गेट्स नहीं है। एलन मस्क आपको पता है इनके जो, इनकी जो कंपनी है स्पेस एक्स, ठीक है। वहीं जेफ बेजोस की कंपनी आपको बता दिया मैंने, ब्लू ओरिजिन। रिचर्ड ब्रेंसन की जो कंपनी जो है वो वर्जिन जो है, तो ये आपको पता होना चाहिए। अब प्लस वन क्वेश्चन जिसका जवाब आप लोगों ने देना है, इस पर थोड़ा सा मुश्किल है, आपको थोड़ा सा एफर्ट लगाना पड़ेगा। Which of the following provisions can be amended by the special majority of parliament and consent of state? ठीक है, तो पहला है power of the parliament to amend the constitution and its procedure, दूसरा election of the president and its manner, तीसरा supreme court and high courts. आपको बताना, और D all of the above. अब आपको बताना है कि इसका सही आंसर क्या है, राइट। तो मैं उम्मीद करता हूं आप लोग जो हैं कमेंट सेक्शन में इसका जवाब देंगे और ज्यादा से ज्यादा लोग पार्टिसिपेट करें। थोड़ा सा आपको ढूंढना पड़ेगा, तो प्लीज ढूंढे, ठीक है, इससे आपकी नॉलेज बढ़ेगी। प्यारे बच्चों, ज्यादा दिन नहीं बचे यूपीएससी प्रीलिम्स 2021 को, तो अगर आप लोग जो हैं इस एग्जाम को क्रैक करना चाहते हैं तो Nalanda IAS Academy की जो यूनिक टेस्ट सीरीज है इसको आप ज्वाइन करें। इसमें क्या होगा, दो बातें हैं, जरा ध्यान दें इस पे। सबसे पहली बात तो ये है कि इसमें हम पहले आपको इजी क्वेश्चन, फिर आपको थोड़े से इंटरमीडिएट वाले क्वेश्चन, फिर आपको जो है थोड़े टफ या एडवांस क्वेश्चन के थ्रू जो है आपकी टेस्ट सीरीज की तैयारी करवाते हैं। इसके अलावा हर टेस्ट के बाद जो है एक टेस्ट और लेते हैं जिससे कि आपकी रिवीजन हो। तो जब आप इस तरीके से अपनी तैयारी करते हैं तो जो टारगेट है 120 प्लस का, उसको अचीव करने की पॉसिबिलिटी काफ़ी बढ़ जाती है, ठीक है। दूसरी बात, आपको पता है आरपीएससी का नोटिफिकेशन आ गया है, ठीक है। तो अगर आप लोग जो हैं इस एग्जाम को क्रैक करने के लिए रेडी हैं, लाइव क्लासेस चाहते हैं, टेस्ट चाहते हैं, पीडीएफ नोट्स चाहते हैं, तो आप जो है इस नंबर पे हमें कॉल कर सकते हैं। इसके अलावा आंसर राइटिंग बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि बिना आंसर राइटिंग के कुछ नहीं होगा, ठीक है। तो आंसर राइटिंग के लिए जो है सिर्फ हमारा टेस्ट सीरीज नहीं, हम इसको स्किल डेवलपमेंट प्रोग्राम कहते हैं, क्योंकि अगर आपको आंसर राइटिंग का स्किल डेवलप करना है तो आपको एक एक करके बढ़ना चाहिए, नो कदम स्टेप बाय स्टेप आपको जो है उठाना चाहिए। तो इसलिए हम क्या करते हैं, आपको दो आंसर लिखने को कहते हैं, एक आपका जो स्टैटिक पोर्शन पे और एक आपका करंट इश्यूज पे। तो वन बाय वन जब आप बढ़ते हैं तो आपके आंसर राइटिंग स्किल आपका डेवलप होता है, ठीक है। और अगर आप इसको ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप हमें इस नंबर पे, दिए गए नंबर पे फ़ोन कर सकते हैं। इसके अलावा जो है आपको अगर इन वीडियोस की जो पीडीएफ चाहिए, ठीक है, तो आप जो है हमारे Telegram Channel को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसके बारे में दिया हुआ है, वहाँ से आप ले सकते हैं, ठीक है। I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, तो आप जो है इसको लाइक करें प्लीज़, ठीक है। अभी भी देख रहा हूँ लोग कम लाइक कर रहे हैं, ठीक है, इसे सब्सक्राइब करें, ठीक है। अगर इसकी सब्सक्रिप्शन आप, आप लोग सब्सक्राइब कर चुके हैं तो प्लीज़ इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ठीक है। आप लोग जो हैं अपने व्हाट्सएप स्टेटस पे इसको लगाएं, ठीक है। तो उससे क्या होगा, उससे जो है ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इसके बारे में पता चलेगी एंड then फिर आपका जो है इसका सब्सक्राइब वो लोग करेंगे, ठीक है। तो अच्छे से तैयारी करें, ठीक है, जम के तैयारी करें। God bless you, thank you very much, जय हिंद।